सिंघाड़े को थोड़ा सा पानी डालकर आप कुकर में स्टीम कर लीजिए, यानी उबाल लीजिए और ठंडा होने पर आप इनके जो भी कांटे हैं तीनों तरफ़ निकले हुए उन्हें काट देंगे। और फिर देखिए इसके दो दो फाँक कर लेंगे। इसके बाद हम इनके छिलके उतार लेंगे। छिलके उतारना दो भाग करने के बाद ज़्यादा आसान हो जाता है। और ये देखिए, ये बचे हुए सिंघाड़े हमारे छिलके उतारने के बाद कितने अच्छे से लग रहे हैं। सिंघाड़े हमारे टेस्ट के लिए, हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। और मसाला हमने तैयार किया है। सरसों को हमने भिगो दिया था, सरसों के दानों को, और साथ में लिया था लहसुन और हरी मिर्च। अपने स्वाद के अनुसार आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं। इन सभी को हमने मिक्सी में अच्छे से पीस लिया है और थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल दिया। और अब हम इस मसाले को किसके साथ मिक्स करेंगे? अपने सिंघाड़े के इन टुकड़ों के साथ। और थोड़ा सा डालेंगे हम सेंधा नमक। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और ये है हमारा सिंघाड़े का टेस्टी अचार रेडी। मैं हूँ kirti और मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। ऐसी ही अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में हम डालेंगे थोड़ा सा तेल। आप चाहें तो इसे बिना तेल के भी बनाएं।